Hello hello welcome to the video. देखो, इस वीडियो में हम बात करेंगे खास करके B A S L P course के बारे में। इस, ये क्या आपके लिए राइट चॉइस रहेगी, क्या इसमें सैलरी होती है और क्या आप इसमें पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स करने के बाद कितना सैलरी होता है, बैचलर डिग्री कोर्स करने के बाद कितना सैलरी होता है। टोटल मैंने यहाँ पर आपके लिए प्रेजेंटेशन बनाई है, तो आप लोग को थोड़ा सा साथ देना है मेरा। आपको टोटली यहाँ पर मैंने काफ़ी बढ़िया प्रेजेंटेशन बनाई आप सभी लोग के लिए। तो अगर आप जानना चाहते हैं इस कोर्स के बारे में, आपको टोटल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देना चाहूँगा मैं। तो बी एस एल पी जो कोर्स होता है, आपको पता है bachelor of audiology speech language and pathology degree. तो आपको पता है कि ये जो कोर्स है बेसिकली ये ग्रेजुएट कोर्स है इंडिया में, जो कि एक बहुत ही बढ़िया एक लुक्रेटिव कोर्स है। बट अगर आपकी एक्सपेक्टेशंस है तो पहले आपको बता दूं कि यहाँ पर जो जनरली सैलरी मिलती है three to five lakh per annum, तो आपकी तीन से पाँच लाख रुपए तक की जॉब पक्की एक तरीके से आप बोल सकते हैं। पर एनम मतलब पर साल, मतलब कि पर ईयर आपको थ्री टू फाइव लैक्स आपको मिलेंगे। तो ये एक एवरेज सैलरी है। बट अभी आपको बताता हूँ कुछ फैक्टर्स जिस जिसके थ्रू ये सैलरीज जो है वो चेंज होती है। आपको बताता हूँ, जैसे कि आपको बता दूँ कि सबसे पहले आपको जानना है with relevant work experience advanced skills. जैसे कि आपको एक्सपीरियंस होता है और आपकी स्किल्स इंप्रूव होती है तो आप सिक्स टू टेन लैक्स भी चार्ज कर सकते हैं। मतलब छः से दस लाख का आपका पैकेज आराम से लग जाएगा, जैसे आपको एक दो साल तीन साल का एक्सपीरियंस होता है। However it is essential to note that few years take to reach the salary of seventy thousand per month. आपको एक दो साल तीन साल चार साल लग सकते हैं सेवेंटी थाउजेंड पर मंथ पर आने में, ठीक है। अगर आपकी सैलरी एक्सपेक्टेशन है कि आप डिग्री करते ही सेवेंटी थाउजेंड पर मंथ कमाने लग जाए, तो आपको इस कोर्स से अच्छा कोई और कोर्स चुन लेना चाहिए, बिकॉज इस कोर्स में डायरेक्टली आपको इतनी सैलरी नहीं मिलेगी। आपको हो सकता है शुरुआत में कम सैलरी मिले, थ्री लाख का ही पैकेज लगे, बट जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा और आपकी जो लर्निंग है वो बढ़ेगी, तो आपको एक्सपीरियंस के साथ साथ सैलरी अच्छा मिलेगा। एक बार हम बात करते हैं सैलरी पोटेंशियल के बारे में। तो यहाँ पर तीन चार जो आपको फैक्टर्स को ध्यान में रखना है। सबसे बात है, सबसे पहली बात है मेडिकल सेटिंग। तो मेडिकल सेटिंग का मतलब क्या होता है? Working as a speech language pathologist in medical setting. आपको पता है कि काफ़ी सारे जो हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर बी एस एल पी के ग्रेजुएट्स को रखा जाता है और उनकी जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो होती है फोर्टी थाउजेंड। अगर आप फ्रेशर है, अगर आपने अभी अभी कोर्स कंप्लीट करा है तो आपको thirty to forty thousand rupees वो मैक्सिमम दे सकते हैं। वैसे मैंने देखा है कि ग्राउंड कंडीशन में रियलिटी में ट्वेंटी थाउजेंड तक भी दिया जाता है, बट अगर आप अच्छी जगह जाते हैं, अच्छे हॉस्पिटल हॉस्पिटल्स में जाते हैं तो फोर्टी थाउजेंड तक आपको मिल सकते हैं।
और आपको बता दें कि यहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड तक भी जा सकती है सैलरी जो आपकी है। अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जाते हैं, किसी मल्टीनेशनल हॉस्पिटल हॉस्पिटल में जाते हैं, तो वहाँ पर आपको सेवेंटी थाउजेंड तक की सैलरी मिल सकती है। स्कूल सेटिंग का मतलब क्या हुआ, जो भी ये Colleges है वहाँ पर आप पढ़ा सकते हैं ये कोर्स के बारे में, तो वहाँ पर आपको twenty thousand to thirty thousand salaries मिल जाएगी फ्रेशर्स के लिए। सबसे बढ़िया ऑप्शन है प्राइवेट प्रैक्टिस। अगर आप प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं तो आपको एक, आप बोल सकते हैं कि आप एक्सप्लोर कर सकते हैं इस फील्ड के बारे में, बिकॉज आपकी जो अर्निंग होगी वो मिनिमम टेन थाउजेंड से लेकर के thirty five thousand per month तक की हो सकती है। तो ये मैंने आपको बताया तीन फील्ड, सैलरी पोटेंशियल बता दिया मैंने आपको। इसके बाद मैं आप, आपको बताता हूँ explore the potential of BASLP। आपको यहाँ पर क्या क्या अपॉर्चुनिटी मिलती है BASLP में। आपको पता है कि जो BASLP का जो कोर्स है वहाँ पर आपको audiology, speech, language pathology, graduates can explore opportunities in medical settings, educational institutions, research organisation. आप रिसर्च कर सकते हैं इसमें, एनजीओ में आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपको इस जॉब में सेटिस्फेक्शन, इमेंस सेटिस्फेक्शन और फुलफिलमेंट की बिल्कुल आपको मिलेगा इसमें, बिकॉज इसमें जो आप ट्रीट कर रहे हैं जो पेशेंट्स को, वो आपके एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि जो जिनको आपकी ज़रूरत है आप उनको डायरेक्टली ट्रीट कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर सेटिस्फेक्शन और फुलफिलमेंट की पूरी वहाँ पर आपको एक तरीके से पूरा का पूरा आपको वो प्राप्त होगा। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कैरियर ग्रोथ क्या क्या हो सकती है। आपको सबसे पहले फाउंडेशन बिल्डिंग, मतलब आपको फोकस करना है आपके आपके स्किल्स के ऊपर, आप जो सीखेंगे कॉलेज के दौरान। दूसरा जो है प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, आपको जैसे जैसे एक्सपीरियंस होगा, क्लिनिक्स में आप काम करेंगे या फिर आप कहीं पे पढ़ाएंगे तो आपको एक्सपीरियंस होगा, वैसे वैसे आपकी सैलरी भी बढ़ती जाएगी। एडवांस स्पेशलाइजेशन, अगर आप स्पेशलाइजेशन करते हैं, बिल्कुल इसमें जो मास्टर्स का कोर्स होता है, तो अगर आप उसमें स्पेशलाइजेशन करते हैं तो वहाँ पर आपको बिल्कुल जैसे कि आप पीडियाट्रिक स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजी में स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं, न्यूरोजेनिक कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स में स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अलग अलग फील्ड में इसमें स्पेशलाइजेशन मतलब मास्टर की डिग्री कर सकते हैं, जिसके थ्रू आपका जो स्कोप है वो और ज़्यादा वाइड हो जाता है। यहाँ पर आपको और दिखाया जा रहा है audiology, paediatric, neurogenic disorders, research में भी आप लोग स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं। ये अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है अपने BASLP में। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ करियर सेटिस्फेक्शन की अगर अपन बात करें तो मीनिंगफुल कनेक्शंस आप इसमें बनाते हैं, पर्सनल ग्रोथ आपकी होगी और कैरियर फुलफिलमेंट आपको यहाँ पर मिलेगा। Helping individuals regain their communication ability, आप किसी को सुनने में मदद कर रहे हैं, किसी को बोलने में मदद कर रहे हैं, तो इससे इससे आपको जो फुलफिलमेंट मिलेगा वो बहुत ही शानदार रहेगा।
कंक्लूजन की अगर अपन बात करें इस वीडियो के, while the starting salary of BASLP graduate may not be as much as 70,000, आपको पता है कि जो स्टार्टिंग सैलरी है वो इतनी अच्छी नहीं है, बट ये जो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट लाएगा किसी इंसान की जो लाइफ है उसके ऊपर। Consider the potential for career growth, specialization options and rewarding aspects of the profession. आपको पता है कि इसमें जो आपकी करियर ग्रोथ है वो आगे जा कर के हो सकती है बिल्कुल, और इसमें आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, हो सकता है 5-10 साल आपको लग जाए सेटअप होने में, बट अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो बिल्कुल आपको कहीं ना कहीं फ़ायदा होगा। अगर आपको अभी भी कोई कोई कन्फ्यूजन है तो आप लोग बिल्कुल कमेंट में पूछ सकते हैं मुझसे। आपको इस कोर्स के बारे में जो भी कन्फ्यूजन है, मैं मेरे को जितना नॉलेज होगा मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा। Thank you so much for watching the video. I hope so कि आपको ये प्रेजेंटेशन अच्छी लगी हो। Thank you so much.